नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं आप सभी का हमारे चानल A2Z Speed News में पाकिसान के किलाफ तीसरे टेस्ट के लिए इंगलेंड की टीम घोशित हो गई है बता दे किसीरीज का आखरी टेस्ट मैच सौथ हैम्टन में खेला जाएगा तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में इंगलेंड की टीम एक शुन्य से आगे है पहला टेस्ट मैच इंगलेंड ने जीता था तो वहीं दूसरा टेस्ट मैच बारिस की वज़े से ड्राव पर समाप्त हुआ ऐसे में तीसरे टेस्ट मैच में पाकिस्तान की टीम के लिए काफी अहम है बता दे कि तीसरे टेस्ट के लिए इंगलेंड की टीम में कोई बदलाओ नहीं है गौर तलबे की बेंस्टोक पारिवारी कारणों के चलते टेस्ट सिरीज नहीं केल रहे है पाकिस्तान की टीम के लिए साख बचाने वाली लड़ाई होगी आपको पता दे कि पिछले 10 सालों से पाकिस्तान इंगलेंड से टेस सीरिस नहीं हारी है तो वहीं इंगलेंड ने अपने घर पर पिछले 6 सालों से टेस सीरिस जितते आई है इंग्लेंड पाकिस्तान के बीच तीसरा टेस्ट मैच साउथ हैंटन के रोज बॉल क्रिकेट स्टेडियम में खिला जाएगा तीसरे टेस्ट मैच का लाइव प्रसा रण भारत में दोपहर साड़े तीन बजे से होगा भारत में पाकिस्तान और इंग्लेंड के बीच तीसरे टेस्ट मैच का लाइव टेली का सोनी 6, सोनी 6HD, सोनी 10 Sports 1, सोनी 10 Sports 1 HD चैनलों पर होगा इंग्लेंड और पाकिस्तान के बीच तीसरे टेस्ट मैच का लाइव स्ट्रीमिंग सोनी लिव आप पर भी होगा इंग्लेंड की प्लेइंग 11, रोरी बर्न्स, डोमिनिक सिबली, जॉक क्रॉली, जो रूट कैप्टन, ओली पोप, जोस बटलर विकेट कीपर, क्रिस ओक्स, सैम करन, डोमिनिक बेस, स्टूर्ट ब्रोड और जेम्स एंडरसन पाकिस्तान की संभावित प्लेइंग 11, शान मसूद, आबिद अली, अजर अली कप्तान, बाबर आजम, असद शफिक, मौमद रिजवान विकेट कीपर, फवाद आलम, एसिर शाह, शाहिन शाह आफरिदी, नसीम शाह और मौमद अब्बास दोस्तों, तीसरे टेस्ट मैच में कौन से टीम जीत सकती है, आपका विचार हमें कमेंट करके जरूर बताए, और अभी तक आपने हमारा यूटूब चनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए, धनावाद जैहिन